इस वीडियो में MP police constable exam के लिए रीजनिंग का मॉडल पेपर देखेंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो निर्देश है प्रश्न संख्या इक्यावन के लिए, वह जोड़ा अथवा समूह चुनिए जो कि उसी प्रकार का संबंध दिखलाता है जैसे कि प्रत्येक जोड़े अथवा समूह के ऊपर वाले जोड़े में है। जैसे कि क्वेश्चन है, वसंत का संबंध है ग्रीष्म से, तो वैसा ही एक संबंध निकालना है जो कि ऑप्शन में है। देखिए, जिस प्रकार वसंत ऋतु के बाद क्या आता है, ग्रीष्म ऋतु आता है, उसी प्रकार आपका आंसर हो जाएगा option A is right answer. रविवार के बाद क्या आता है, सोमवार। निर्देश है प्रश्न संख्या बावन और तिरपन के लिए दिए गए विकल्पों में से विषम युग्म को चुनिए। विषम क्या होता है कि चार ऑप्शन दिए जाते हैं, इसमें से तीन ऑप्शन जो होते हैं वो तो आपके समान हो जाते हैं, लेकिन जो एक ऑप्शन बचता है वो अन्य तीनों से क्या हो जाता है, विषम हो जाता है, असंगत हो जाता है। ये सभी नाम होते हैं। ओके, तो देखिए गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसका आंसर कैसे निकालेंगे। तो ऑप्शन ए देखते हैं। ऑप्शन ए में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट क्या हैं, स्मॉल लेटर में। ऑप्शन सी में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट स्मॉल लेटर में। ऑप्शन बी में स्टार्टिंग के दो अल्फ़ाबेट स्मॉल लेटर में, लेकिन ऑप्शन डी में कैपिटल लेटर में। तो यही आपका विषम हो जाएगा, option D is right answer. अब तिरपन में विषम बताना, एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं। तिरपन है, तिरपन के दोनों डिजिट मतलब पाँच और तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाता है, सत्रह। ऑप्शन बी चेक करते हैं चौंसठ, चौंसठ के दोनों डिजिट का मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाता है चौबीस। अब ऑप्शन डी दो और सात का मल्टीप्लाई करेंगे तो चौदह मिल जाएगा, लेकिन ऑप्शन सी में ऐसा नहीं है, आठ और दो का मल्टीप्लाई करें तो हमें मिलना चाहिए सोलह, लेकिन दिया हुआ सत्रह, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला, यदि नीले का अर्थ है हरा, हरे का अर्थ है सफ़ेद, सफ़ेद का अर्थ है काला, काले का अर्थ है लाल, लाल का अर्थ है पीला, तो कच्चे केले का रंग कैसा होता है। इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो पूछा जाता है सबसे पहले हम लोग लास्ट में चले जाते हैं और जो पूछा जाता है उसको देख लेते हैं। केले का रंग एक्चुअल में क्या होता है, हरा होता है, और हरा को ऊपर क्या कहा जा रहा है, हरे का अर्थ है सफ़ेद, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सफ़ेद। अगला, दिए गए शब्दों के विकल्पों में कौन सा विकल्प शब्दकोश के क्रम के अनुसार है। मतलब अंग्रेजी वर्णमाला में जिस अल्फ़ाबेट का स्थान जिस जगह पर होता है उन्हीं अल्फ़ाबेट के आधार पर आपको शब्दों को सेट करना है। तो कैसे सेट करेंगे, सबसे पहले आएगा चौथा वाला, उसके बाद आएगा आपका कौन सा आएगा, लीटर, ऑप्शन टू वाला, तो चार दो, फिर उसके बाद आएगा लिटिल तीन, फिर आएगा लाइव, तो चार दो तीन एक, तो option B is right answer.
अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि बेंगलोर को एक कूट भाषा में इससे लिखा जाए तो उस कूट भाषा में एलोरा को किस प्रकार लिखा जाएगा? बेंगलोर के सारे अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं। V A N G A L O R E. सबके नंबर लिख लेते हैं। बी को क्या लिखा गया नौ, ए को क्या लिखा गया आठ, एन को लिखा गया है सात, जी को लिखा गया है छः, ए को लिखा गया है आठ, एल को फिर पाँच, ओ को लिखा गया है चार और चार, आर को लिखा गया है तीन और ई को दो। तो हमें एलोरा का कोड बताना, तो एलोरा के अल्फ़ाबेट लिख लेते हैं E double L O R A. E का ऊपर देखिए कोड क्या है दो, तो दो लिख दिया। अब है एल की बारी, एल का कितना है पाँच, पाँच लिख दिया। फिर एल है तो एल का पाँच लिख देते हैं। अब है ओ की बारी, ओ का कितना है चार, चार लिख दिया। अब है आर की बात बारी, आर का कितना है तीन, तीन लिख दिया। अब है ए की बारी, ए का कितना है आठ, तो पच्चीस चौवन अड़तीस आपका आंसर हो जाएगा, पच्चीस चौवन अड़तीस, option B is right answer. अगला, नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा निम्नलिखित शब्दों का सार्थक आरोही क्रम दर्शाएगा? आरोही मतलब छोटे से बड़े की ओर। तो देखिए इसका क्या होगा, ऑप्शन बी, पहले बाजार, फिर हरी सब्जी, बाजार जाओगे फिर हरी सब्जी लोगे, फिर उस सब्जी को काटोगे, फिर पकाओगे, फिर भोजन होगा। तो option B is right answer. अगला है दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करनी। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन मार्क है, तो हम लोग एक एक कॉलम को लेकर सॉल्व करेंगे। पहले कॉलम में बड़ी संख्या है पैंतीस, पैंतीस निकालते हैं, कैसे आया। पैंतीस के ऊपर कौन कौन सी संख्या है, पाँच, सात और एक, इन तीनों का मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाता है पैंतीस। अब दूसरे कॉलम को लेते हैं, बड़ी संख्या है साठ, साठ के ऊपर कौन कौन सी संख्या है, चार, पाँच और तीन, तो मल्टीप्लाई तीनों का कर देते हैं, चार पंजे बीस, बीस तिया साठ आ गया। अब तीसरे कॉलम को उठाते हैं, बड़ी संख्या है बहत्तर, बहत्तर के ऊपर कौन कौन सी संख्या है, नौ, दो और चार, तीनों का मल्टीप्लाई कर देते हैं, नौ दूनी अट्ठारह, अठारह चौक बहत्तर। यही तरीका हम लोग लगाएंगे चौथे कॉलम में, छः का चार में मल्टीप्लाई और पाँच में भी मल्टीप्लाई, छः चौक चौबीस, चौबीस पंजे, तो आपका आंसर हो जाएगा एक सौ बीस। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आदित्य ने दक्षिण की ओर बारह किलोमीटर की यात्रा की, दक्षिण मतलब नीचे की ओर, कितनी की, बारह किलोमीटर की। फिर बाईं ओर मुड़कर दस किलोमीटर की यात्रा की, तो यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा, इधर की तरफ, कितनी की, दस किलोमीटर की। फिर बाईं ओर मुड़कर बारह किलोमीटर की यात्रा की, अब यहाँ से आपका बायां क्या होगा, ऊपर की तरफ, कितनी की, बारह किलोमीटर की। मिलान मितान प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर था, तो ये और ये दूरी बतानी है, तो नीचे देखिए दस है तो ये भी दस हो जाएगी, तो option B is right answer. अगला है छह मित्र हैं A B C D E F, और पूरब की ओर मुंह करके बैठे हैं, एक पंक्ति में बैठे हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। आगे कहता है सी बीच में ए और ई के, अगर ए को इधर रख दें, ई को इधर रख दें तो सी बीच में हो गया। आगे कहता है बी ई के निकटतम दाएं, बी जो है ई के निकटतम दाएं, तो ई का निकटतम दायां इधर हो जाएगा तो बी इधर आ जाएगा, लेकिन डी के बाईं ओर है। अगर डी को इधर रख देंगे तो डी का बायां और इधर हो जाएगा, तो आपका सेट हो गया। एफ जो है वो दाएं छोर पर नहीं है, तो दायां छोर इधर है, तो एफ जो इधर नहीं है तो कहाँ होगा, आई इधर होगा बाएं छोर पर। डी के साथ कौन सा जोड़ा बैठा है आप, डी के साथ कौन सा जोड़ा बैठा है, ई बी, तो option C is right answer. Question है देखिए एक सौ उनहत्तर, एक सौ चौवालीस, एक सौ इक्कीस और सौ, यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क। एक सौ उनहत्तर होता है तेरह का स्क्वायर, एक सौ चौवालीस होता है बारह का स्क्वायर, एक सौ इक्कीस होता है ग्यारह का स्क्वायर और सौ होता है दस का स्क्वायर। एक एक संख्या करती जा रही है, पहले तेरह, फिर बारह, फिर ग्यारह, फिर दस, उसके बाद नौ का स्क्वायर। नौ का स्क्वायर कितना होता है, इक्यासी। तो option C is right answer. अगला F L U comma G M B H N W I O X, आगे क्वेश्चन मार्क। तो हम लोग सभी के पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। एफ से बनाते हैं जी, एफ का कोड होता है छः, जी का होता है सात, छः से सात बना कितना जोड़ा एक। अब जी से बनाते हैं एच, एच का होता है आठ, सात से आठ बना तब आपका कितना जोड़ा एक। अब एच से बनाते हैं आई, आई का नौ होता है, आठ से नौ बनाया तब आपका एक जोड़ा। पीछे सभी में एक एक जोड़ा तो आगे भी एक जोड़ेगा, तो नौ में एक जोड़ेंगे दस, दस किसका होता है, जे का। ऑप्शन ए में देखिए पहला अल्फ़ाबेट जे है और ऑप्शन डी में पहला अल्फ़ाबेट जे है, बाकी में नहीं है तो कट। अब हम लोग सभी के दूसरे दूसरे उठा लेते हैं। एल से बनाते हैं एम, एल का कोड होता है बारह, एम का होता है तेरह, कितना जुड़ा एक। एम से एन बनाते हैं, तेरह से चौदह बना तब आपका एक जुड़ा। अब ओ बनाते हैं पंद्रह, चौदह से पंद्रह बना तब आपका एक जुड़ा। पीछे सभी में एक जुड़ा तो आगे भी एक जुड़ेगा। पंद्रह में एक जोड़ेंगे सोलह, सोलह किसका होता है पी का, तो दूसरा अल्फ़ाबेट हमें पी मिल गया। लेकिन ऑप्शन ए में बाई आ रहा तो ये भी कट, ऑप्शन डी में पी मिल गया, एक ऑप्शन बचा, यही आपका आंसर हो जाएगा, आगे करने की कोई ज़रूरत नहीं, तो option D is right answer. अगला A P C Q E R G, आगे दो क्वेश्चन मार्क। तो हम लोग ए से एक अल्फ़ाबेट छोड़ के सी बनाते हैं। ए का अल्फ़ाबेट कोड होता है एक, सी का होता है तीन, एक से तीन बनाए दो जोड़ा। अब सी से ई बनाते हैं, ई का होता है पाँच, तीन से पाँच बनाए तो आपका दो जोड़ा। अब बनाते हैं जी, जी का होता है सात, पाँच से सात बना तब आपका दो जोड़ा, तो आगे भी दो जोड़ेंगे, सात में दो जोड़ देंगे, कितना आ जाएगा नौ, तो एक छोड़ के लास्ट वाला बन जाएगा आई। तो हमें लास्ट वाला मिल गया आई।
ओके, लास्ट वाला आई अल्फ़ाबेट मिल गया है। अब हम लोग पी से बनाते हैं क्यू, एक एक छोड़ के। पी का होता है सोलह, क्यू का होता है सत्रह, तो कितना जोड़ा एक। अब क्यू से बनाते हैं आर, आर का होता है अट्ठारह, सत्रह से अठारह बना तब आपका एक जोड़ा। फिर एक छोड़ेंगे तो अगला क्वेश्चन मार्क बन जाएगा, तो अठारह में एक जोड़ेंगे तो उन्नीस, उन्नीस किसका होता है एस का, तो ऐसा ही आपका आंसर हो जाएगा। तो option A is right answer. अगला है पाँच और क्वेश्चन मार्क, आगे तेईस, सैंतालीस, पचानवे, एक सौ इक्यानवे, कैसे करेंगे? तो हम लोग आगे तेईस से देखते हैं। तेईस से सैंतालीस बनाना, तेईस में दो का मल्टीप्लाई और एक जोड़ दिया। अब सैंतालीस से पचानवे बनाना है तो सैंतालीस में भी दो का मल्टीप्लाई और एक जोड़ दिया। पचानवे से एक सौ इक्यानवे बनाना है तो पचानवे में भी दो का मल्टीप्लाई और एक जोड़ दिया। तो ये हो रहा है, पीछे भी यही हुआ होगा। तो पाँच में भी दो का मल्टीप्लाई पाँच दूनी दस और एक जोड़ देंगे तो ग्यारह आपका आंसर आ जाएगा। तो option D is right answer. अगला देखिए यहाँ पर लगा हुआ है क्वेश्चन मार्क। इस टाइप के क्वेश्चन में क्या होता है, जो तरीका पहले और दूसरे में लगेगा वही तरीका आगे अप्लाई करेंगे। तो क्यू टी यू के लिए देख लेते हैं। क्यू का अल्फ़ाबेट कोड होता है सत्रह, टी का होता है बीस, यू का होता है बाईस, सॉरी इक्कीस होता है। तो सत्रह से बीस बना तब तो आपका तीन जुड़ा, और बीस से इक्कीस बना तब आपका एक जुड़ा। अब I L M के लिए देख लेते हैं। आई का होता है नौ, एल का होता है बारह, एम का होता है तेरह। तो नौ से बारह बना तब आपका तीन जुड़ा, और बारह से ग्यारह बना तब आपका एक जुड़ा। अब आगे भी देखते हैं, वी का होता है दो, एल ई का होता है पाँच, एफ का होता है छः। तो दो से पाँच बना तब आपका तीन जुड़ा, और ई से एफ बना तब आपका एक जुड़ा। तो एक ऐसा ऑप्शन चुनना जो क्वेश्चन मार्क को क्वेश्चन मार्क की जगह पर आ जाए और तीन और एक जुड़े, तो वो ऑप्शन आपका क्या होगा, डब्ल्यू जेड ए। तो देखिए डब्ल्यू का होता है तेईस, जेड का होता है छब्बीस, ए का होता है एक। तेईस से छब्बीस बना तब आपका तीन जोड़ा, और छब्बीस से एक बना तब आपका एक जोड़ा। तो option C is right answer. अगला L O P K I R, आगे क्वेश्चन मार्क कैसे करेंगे? देखिए एल का विपरीत अल्फ़ाबेट कोड होता है ओ, और पी का विपरीत अल्फ़ाबेट के होता है। अब देखिए ओ से हम लोग बनाते हैं पी, ओ का होता है पंद्रह, पी का होता है सोलह, कितना जोड़ा, एक जोड़ा। यही तरीका आगे भी अप्लाई करेंगे। आई का विपरीत अल्फ़ाबेट होता है आर, आर का कोड होगा अठारह, अठारह में एक जोड़ेंगे तो उन्नीस, उन्नीस किसका हो जाएगा एस, एस का विपरीत अल्फ़ाबेट को अल्फ़ाबेट हो जाएगा एच। तो आपका क्वेश्चन मार्क की जगह पर आ जाएगा एस एच। तो option B is right answer. अगला है यहाँ पर लगा हुआ क्वेश्चन मार्क, तो हमें चौंसठ से एक सौ चौवालीस बनाना कैसे करेंगे? तो चौंसठ के ऊपर हम लोग क्या करते हैं, अंडर रूट लगा देते हैं, कितना आया आठ, और आठ में चार जोड़ के इसका स्क्वायर कर देते हैं, तो बारह का स्क्वायर मतलब एक सौ चौवालीस। यही तरीका आगे अप्लाई करते हैं। दो सौ छप्पन पे लगाया अंडर रूट तो सोलह, सोलह में हम लोग क्या करते हैं, चार जोड़ते हैं और इसका स्क्वायर करते हैं, होल स्क्वायर, तो बीस का स्क्वायर मतलब चार सौ, तो option C is right answer. अगला है देखिए यहाँ पर लगा हुआ क्वेश्चन मार्क, तो आठ और अट्ठाईस के लिए देख लेते हैं।
आठ के लिए तीन का स्क्वायर करते हैं और एक घटा देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है? आठ। कितना मिलता है? आठ। यही तरीका आगे अप्लाई करते हैं। अब तीन का क्यूब कर देते हैं और एक को जोड़ देते हैं तो हमें क्या मिल जाता है? अट्ठाईस। अब पंद्रह के लिए देख लेते हैं, चार का स्क्वायर किया और एक घटा दिया तो हमें पंद्रह मिल गया। अब आगे चार का क्यूब होगा क्योंकि पीछे भी हुआ था और एक जोड़ देते हैं तो आपका आ जाएगा पैंसठ। Option B is right answer. चौहत्तर से छिहत्तर क्वेश्चन के लिए निर्देश है, निम्नलिखित में उसे चुनिए जो अन्य तीन विकल्पों से भिन्न है। आपको विषम वाला बताना है। चौहत्तर में विषम कौन सा होगा? देखिए कागज़ आपका विषम हो जाएगा क्योंकि पेन से कागज़ पर लिखते हैं, मार्कर से भी लिख सकते हैं, पेंसिल से भी लिख सकते हैं, लेकिन कागज़ से कागज़ पर लिख सकते हैं नहीं, तो विषम हो जाएगा ऑप्शन सी। अब इसमें बताना विषम, तो एक एक ऑप्शन को चेक करते हैं। सभी के अल्फ़ाबेट कोड लिखते हैं। एक वी का होता है दो, डी का होता है चार और जी का होता है सात। तो एक से दो बना तो आपका एक जोड़ा, दो से चार बना तब आपका दो जोड़ा, चार से सात बना तब आपका तीन जोड़ा। ऑप्शन बी चेक करते हैं, सी का कोड होता है तीन, डी का होता है चार, एफ का होता है छः, आई का होता है नौ। तीन से चार बना एक जोड़ा, चार से छः बना दो जोड़ा, छः से नौ बना तीन जोड़ा। तो ऑप्शन सेम हो गए आपके। ऑप्शन सी चेक करते हैं, ई का कोड होता है पाँच, एफ का होता है छः, एच का होता है आठ, के का होता है ग्यारह। पाँच से छः बना तब आपका एक जोड़ा, छः से आठ बना तब आपका दो जोड़ा, आठ से ग्यारह बना तब आपका तीन जोड़ा। तीन ऑप्शन सेम, एक ऑप्शन बचा, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. अगला है एम का अर्थ है भाग, लिख लेते हैं। एम का मतलब है डिवाइड, are का अर्थ है प्लस, are का मतलब लिख लेते हैं प्लस, टी का अर्थ है माइनस, टी का अर्थ क्या है माइनस, के का अर्थ है मल्टीप्लाई। तो एक इक्वेशन दिया है, इसको सॉल्व करना है। तो बीस आर, आर का मतलब क्या है प्लस, तो प्लस लगा दिया। फिर सोलह के, के का मतलब है मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई लगा दिया। पाँच एम, एम का मतलब है भाग, तो दस टी, टी का मतलब क्या है माइनस, और आठ लगा दिया। अब बॉडमास रूल अप्लाई करते हैं, सबसे पहले भाग वाला सॉल्व करते हैं। तो बीस प्लस सोलह, पाँच में दस का डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा एक बटा दो और माइनस आठ। अब देखिए गुणा वाला मल्टीप्लाई वाला सॉल्व करेंगे तो सोलह से दो कटेगा, दो से काटेंगे सोलह, तो बीस प्लस आठ माइनस आठ, तो अट्ठाईस माइनस आठ मतलब आपका आंसर आ जाएगा बीस। Option B is right answer. अगला है बहुत ही सिंपल सा, किसी बिंदु P से रमन ने दक्षिण की दिशा में चलना प्रारंभ किया। मान लेते हैं ये स्टार्टिंग पॉइंट है P और दक्षिण दिशा होती है नीचे की तरफ, और 40 मीटर चला। कितना चला? दक्षिण की ओर 40 मीटर। फिर वह अपने बाएं मुड़ा और 30 मीटर चला, तो यहाँ से आपका बायां क्या हो जाएगा इधर की तरफ, कितना चला 30 मीटर। एक बिंदु आर पर पहुँच गया। ये बिंदु आर से P से कितनी दूरी है, ये दूरी बतानी है आपको। ओके, और किस दिशा में है, तो पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। पी आर की दूरी बतानी है, पी आर इजकल टू क्या हो जाएगा, चालीस का स्क्वायर प्लस तीस का स्क्वायर अंडर रूट में, तो सोलह सौ प्लस नौ सौ तो पच्चीस सौ आएगा, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, पचास, पचास मीटर आ जाएगा। और दिशा कौन सी हो जाएगी, दक्षिण पूरब। ओके, कौन सी हो जाएगी, नीचे की तरफ जा रहा है तो दक्षिण पूरब आपकी दिशा हो जाएगी। Option B is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।